हेलो दोस्तों मैं हूँ अश्रफ अली और आप देख रहे हो टेकनिकल अश्रफ आज मैं बात करने वाला हूँ रिवोल्ट आर्वी 400 इलेक्टिक बाइक के बारे में तो आप हमारे वीडियो में बने रहें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये हो तो पिलीज सब्सक्राइब कर ले तक ही आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे वहाँ निर्माता कमपनी रिवोल्ट मोटर्स की आर्वी 400 भारत में काफी लोग प्रियता हासिल कर चुकी है और यहीं कारण है कि कथी तोर पर जवर्दस्त रिस्पान्स मिला है अब रिवोल्ट ने गोशना करते हुए बताया है कि आर्वी 400 इलेक्ट्रिक बाइक की बुकिंग को 21 अक्टूबर को दो पहर 12 बजे दोबारा खोला जाएगा कमपनी ने इस इलेक्ट्रिक टू वीलर को 2019 में लंच किया था आर्वी 400 की टॉप स्पीड 85 किलो मिटर परती आवर है और यहीं सिंगल चार्ज में 180 किलो मिटर की रेंज देती है रिवोल्ट ने ट्वीटर के जरिये आर्वी 400 के 21 अक्टूबर को दो पहर 12 बजे बुकिंग के लिए उपलब्द होने की घोसना की है रिवोल्ट ने ट्वी 400 इलेक्ट्रिक बाइक भारत में काफी लोग प्रिये है और अच्छे रिस्पोंस के चलते पहले भी कहीं बार इसकी बुकिंग को बंद किया जा चुका है यदि आप इस इलेक्ट्रिक बाइक को खरीदने से चुक गए हैं तो आपको 21 अक्टूबर को एक बार फिर इसे बुक करने का मौका मिलेगा कम्पनी का कहना है कि इस इलेक्ट्रिक बाइक की बुकिंग को देश के 70 सहरों में खोला जाएगा आरवी 400 पर सेंटर और अस्टेट दोनुक सरकारों की ओर से मिलने वाले इलेक्ट्रिक वीकल सबसीडी मिलती है और जून में इलेक्ट्रिक टू विलर्स पर मिलने वाली सबसीडी के बढ़ने के बाद आरवी 400 की कीमत 1.7 लाख रुपए हो गई थी बता दे कि बाइक की लुक पिरेता का कारण इसका डिजाइन और इसकी पाउड़ वा रेंज है अरवी 400 में 72 वोल्ट 3.24 क्व ह लिथियम आयन वैटरी मिलती है और इस एलेक्ट्रिक बाइक को पाउड़ देने के लिए इसमें 3KW एलेक्ट्रिक मोटर का इस्तेमाल हुआ है इसमें 240 mm फ्रांट डिस्क और 240 mm रियर डिस्क के साथ डूल डिस्क सेट अप मिलता है इसमें CBS के साथ साथ RBS भी दिया गया है इसमें इको नर्मल और एस्पोर्ट नाम से 3 राइडिंग मोड दिये गए है इन मोड्स में यह इलेक्ट्रिक बाइक क्रमसा 45 km फरती आवर 65 km फरती आवर और 85 km फरती आवर की टॉप स्पीड पकड़ सकती है इन मोड्स में इलेक्ट्रिक मोटर साइकल की रेंज क्रमसा 180 km, 120 km और 80 km निकलती है दिखने में भी यह बाइक स्पोर्टी फिल देती है इसे स्मार्टफोन के साथ एक खास एप के जरिए पेर किया जा सकता है इस एप के जरिए राइडर बाइक के कई फिचर्स को कंट्रोल कर सकता है इस एप के जरिए यह इलेक्ट्रिक बाइक बीना चावी के भी स्टार्ट की जा सकती है इसमें कई तरह के आर्टिफिसियल एक्जास्ट साउंड मिलते हैं जिन्हें एप के जरीए बदला जा सकता है